subscribe कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए हमारी लेटेस्ट video सबसे पहले देखने के लिए।
Hello friends, welcome to E N T Gurgaon dot com. मैं हूं doctor Manish Prakash, senior E N T consultant, Mayom hospital Gurgaon से। आज मैं आप लोगों से एक कॉमन प्रॉब्लम के बारे में बातचीत करूंगा जिसे कहते हैं hoarseness of voice. Hoarseness माने के आवाज़ का भर्रा जाना या आवाज़ भारी हो जाना। आइए तो जानते हैं इसके क्या-क्या कारण हो सकते हैं। Hoarseness of voice या फिर आवाज़ को भर्रा जाने को हम लोग टेक्निकल भाषा में लैरिंजाइटिस कहते हैं। लैरिंजाइटिस दो तरीके का होता है, एक्यूट लैरिंजाइटिस या क्रॉनिक लैरिंजाइटिस। एक्यूट लैरिंजाइटिस माने के जो कुछ दिनों से या दो हफ्ते से कम ड्यूरेशन का लैरिंजाइटिस होता है या hoarseness होता है, इसको हम लोग एक्यूट लैरिंजाइटिस का नाम देते हैं। एक्यूट लैरिंजाइटिस अक्सर जुकाम हो जाने की वजह से, गला ख़राब हो जाने की वजह से, या फिर कोई ठंडा पानी पी लेने की वजह से जिसमें बर्फ़ हो, या फिर बहुत ज़ोर से चिल्लाने की वजह से भी हो सकता है। अक्सर ये प्रॉब्लम हम देखते हैं जो वोकल अब्यूज़ करते हैं या वोकल ओवर यूज़ करते हैं, जैसे कि सिंगर्स हो गए या टीचर्स हो गए या लॉयर्स हो गए या बिजनेसमैन, जिनको अपने काम के लिए ज़्यादा बोलना पड़ता है या कॉन्टीन्यूस बोलना पड़ता है या चिल्लाना पड़ता है, तो इसमें भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। आजकल देखते हैं अक्सर कुछ मदर्स हैं जो उनको अपने बच्चों के ऊपर चिल्लाना पड़ता है, उनको भी इस तरह की प्रॉब्लम्स हो सकती है। और कुछ लेडीज़ जो अपने हस्बैंड के ऊपर चिल्लाती हैं उनको भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। उनके लिए ये चेतावनी वाला video है। जैसे हम देखते हैं कि जब हम आप ज़ोर से बोलने की वजह से हमारे गले में जो आवाज़ का बक्सा होता है, जिसको लैरिंग्स कहते हैं, इसके अंदर वोकल कॉर्ड्स जैसे तार होते हैं जिनके वाइब्रेशन से ये साउंड उत्पन्न होती है। और अगर हम ज़्यादा ज़ोर से बोलते हैं तो ये आवाज़ के तार आपस में टकराते हैं और टकराने के वजह से इनमें सूजन हो सकती है और ब्लीडिंग हो सकती है। अगर ये ब्लड इन जगह पे जमता जाएगा तो फिर ये एक वोकल नोड्यूल या वोकल पॉलिप का फॉर्म ले सकता है। ऐसा होने पे ये क्रॉनिक लैरिंजाइटिस का फेज़ चालू हो जाता है और इस वजह से हम देखते हैं कि हमारी आवाज़ परमानेंटली ख़राब हो सकती है या भर्रा सकती है। और जैसे ही हम ज़ोर लगाते हैं या बोलते हैं तो हमारी आवाज़ फटने लगती है। ज़ोर से हम नहीं बोल सकते हैं और चिल्लाना तो दूर की बात है, हम नॉर्मल आवाज़ में बात भी नहीं कर पाते। जो लोग गायक होते हैं या गाने का शौक़ रखते हैं उनके लिए ये बहुत चिंता की बात होती है, क्योंकि उनकी आइदर प्रोफेशनल या फिर जो उनकी रिक्रिएशनल एक्टिविटी होती है उस पे भी इस चीज़ों से असर पड़ता है। आइए तो जानते हैं और क्या इसके इलाज हो सकते हैं।
जब हमारे पास ओपीडी में कोई पेशेंट आता है जिसको hoarseness हो रही होती है तो उसका पहले हम एक नोज़ का और थ्रोट का एग्जामिनेशन करते हैं, जिसमें गले में या मुंह के अंदर से एक हम मिरर डाल के वोकल कॉर्ड्स को देखने की कोशिश करते हैं। कुछ पेशेंट्स में ये आसान होता है, कई पेशेंट्स में गैग रिफ्लेक्स की वजह से ये पॉसिबल नहीं हो पाता है। उस तरह के पेशेंट्स में गले में हम एक सुन करने का स्प्रे डालते हैं जिससे गले का हिस्सा सुन हो जाए, और हम एक टेलीस्कोप जैसे कि 70 डिग्री टेलीस्कोप डालते हैं जिससे हम video स्क्रीन पे देख सकते हैं कि हमारे वोकल कॉर्ड्स का कैसा स्ट्रक्चर है, उनमें कोई सूजन तो नहीं है, कोई कंजेशन तो नहीं है, कोई मांस अथवा तो नहीं बन रहा है। इस तरह के पेशेंट्स के लिए हमारे पास एक एडवांस टेस्टिंग जिसको हम लोग video स्ट्रोबोस्कोपी कहते हैं, ये भी अवेलेबल है। इस एडवांस्ड video स्ट्रोबोस्कोपी के द्वारा हम वोकल कॉर्ड्स के फाइन वाइब्रेशंस को स्लो मोशन में देख सकते हैं, जिससे अक्सर वोकल कॉर्ड्स में होने वाली स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम्स जैसे कि वोकल नोड्यूल या फिर वोकल सल्कस या फिर हमारे नॉन वाइब्रेटिंग पोर्शंस को डिटेक्ट किया जा सकता है। कई पेशेंट्स में इसमें हमें मदद मिलती है उनकी डायग्नोसिस को अच्छे तरीके से बनाने में। इसके बाद जानते हैं कि इन प्रॉब्लम का treatment क्या होता है। जो वोकल नॉड्यूल्स हैं इनके लिए सबसे इम्पॉर्टेंट treatment है voice रेस्ट, माने कि voice को हम बिल्कुल नहीं उपयोग करें, कम से कम 48 घंटे के लिए हम बिल्कुल संपूर्ण voice रेस्ट पे जाएं और अगले दो हफ्ते तक हम अपनी voice को कम से कम यूज़ करें। इसके साथ साथ हम हिदायत देते हैं कि गले को खराशे ना, खकारे नहीं, और जब हमें बोलना हो तो हम नॉर्मल आवाज़ में बात करें, फुसफुसाएं नहीं और चिल्लाएं भी नहीं। इसके साथ साथ गर्म पानी पीना, भाप लेना और कुछ दवाइयाँ जो हमारे जुकाम के लिए या गले के लिए दी जाती हैं जैसे कि एंटी एलर्जिक दवाइयाँ, इनके सेवन से अक्सर थोड़े दिनों में ये चीज़ें बेहतर हो जाती हैं। इसके साथ साथ हम स्पीच थेरेपी की सलाह देते हैं जिसमें वोकल कॉर्ड्स को रिलैक्सेशन करने की एक्सरसाइजेज होती हैं, वो हमारे स्पीच थेरेपिस्ट पेशेंट को समझाते हैं और उनको एक्सप्लेन करते हैं कि इन एक्सरसाइजेस को कैसे करना है नियमित तौर पे। इसके साथ साथ कुछ ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस भी उनको एक्सप्लेन करी जाती हैं जिससे उनको अपनी voice को रेस्ट देना और अपनी ब्रीदिंग पैटर्न को कैसे मैनेज करना जब वो बातचीत कर रहे हों, इस चीज़ की उनको हिदायत दी जाती है। ऐसा करने से हम देखते हैं कम से कम 80 से 90 परसेंट लोगों में ये वोकल नोड्यूल्स ठीक हो जाते हैं और उनकी voice बेटर हो जाती है।
जो वोकल पॉलिप है उसके लिए स्पीच थेरेपी बहुत कारगर नहीं है और इस तरह के पेशेंट्स में हम देखते हैं कि ऑपरेशन जो कि लेज़र के द्वारा या कोल्ड स्टील के द्वारा किया जाता है वही बेहतर उपाय है। वोकल पॉलिप में कई बार कैंसर की बीमारी का खतरा भी होता है। इस तरह की सिचुएशन में जब भी ऑपरेशन करके वोकल पॉलिप को निकाला जाता है तो फिर हम उसको लैब में अपने हिस्टोपैथोलॉजी एग्जामिनेशन के लिए ज़रूर भेजते हैं, जिससे हम एग्जैक्ट कारण जान सकें कि ये वोकल पॉलिप क्यों बना है और आगे ये फिर से ना बने इसके लिए हमें क्या-क्या प्रयास करने की ज़रूरत है। इसके साथ-साथ पेशेंट को हम स्मोकिंग नहीं करने की, अल्कोहल से बचने की और एसिडिटी की प्रॉब्लम को कंट्रोल करने की भी सलाह देते हैं। इस सारे treatment से हम देखते हैं पेशेंट की voice पहले से बेहतर हो जाती है और वो ज़्यादा आराम से और अच्छे से अपनी डे टू डे कम्युनिकेशन और ज़िंदगी व्यतीत कर सकता है। एक और ज़रूरी सूचना, जो भी पेशेंट्स को तीन हफ्ते से ज़्यादा आवाज़ में भारीपन या भर्राना होता है और अगर वो स्मोकिंग या अल्कोहल का सेवन करते हैं तो उनको अपने ईएनटी doctor के पास जाके शीघ्र गले का चेकअप कराना चाहिए, क्योंकि आवाज़ का ख़राब होना एक कैंसर की बीमारी का लक्षण हो सकता है। इसलिए कभी भी हमें इस तरह के गंभीर लक्षण को अनदेखा नहीं करना चाहिए। अगर घरेलू उपचारों के बाद या फिर voice रेस्ट के बाद अगर इस आवाज़ में इम्प्रूवमेंट नहीं मिले तो उनको तुरंत जाके अपने ईएनटी doctor के पास चेकअप कराना चाहिए, जिससे अगर ऐसी कोई गंभीर बीमारी बन रही हो तो उसे जल्दी से जल्दी पकड़ा जा सके। Thank you.